नमस्कार, quick gyan channel में आपका स्वागत है। aaj ke is video me ham आपको बताने वाले हैं कि mobile se screen lock को कैसे हटाते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो mobile se screen lock को हटाने के लिए, रिमूव करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे में एक पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अपने फ़ोन से स्क्रीन लॉक को हटाने के लिए यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको क्या करना है कि लॉक स्क्रीन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप अपने फ़ोन में जो भी पासवर्ड को सेट किए हुए हैं आपको वह डाल देना है। डालने के बाद यहाँ से जो आपका पासवर्ड है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से अपने फ़ोन से स्क्रीन लॉक को हटाने के लिए, बंद करने के लिए आपको नीचे में टर्न ऑफ पासवर्ड का ऑप्शन दिखेगा। अगर आप पासवर्ड वाले लगाए होंगे, अगर आप पैटर्न वाले लगाए होंगे तो टर्न ऑफ ऑफ पैटर्न वाला दिखाएगा। अगर आप नंबर वाला लगाए होंगे तो वह दिखाएगा। तो स्क्रीन लॉक हटाने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो भी चीज़ दिख रहा है आपको यहाँ पर टर्न ऑफ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको डिसेबल कर देना है और यहाँ पर जो भी आपके mobile का पासवर्ड है वह डाल देना है। डालने के बाद यहाँ से जो आपका mobile का स्क्रीन है वो अब ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ से देख सकते हैं कि लॉक स्क्रीन ऑफ हो गया है। अब आपको इस तरह से कट करना है और रिसेंट से सारी चीज़ को हटा देना है। अगर आपका स्क्रीन लॉक भी हो जाता है और आप अपनी स्क्रीन को ओपन करते हैं तो यहाँ से आसानी से इस तरह से अनलॉक हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने mobile के स्क्रीन लॉक को हटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। धन्यवाद।